दल्ली हाई कोट से आच रविन के जिर्वाल के लिए राहत की खबत नहीं है यानि जो याचिका डाली गई उसे हाई कोट ने खारिज कर दिया और सिर्फ याचिका है हाई कोट ने नहीं खारिज की बलकि कोट ने अपने कमेंट के जरगे नाराजगी भी जाहिर की क्योंकि आचिका में जो बड़ी बाते कही गई थी राचनितिक एंगल का जिकर किया गया था और कहा गया था कि ये राचनिदिक साजिश के तहट गिरफतारी है इन सारी बातों पर कोट की नाराज़की देखने को मिली सरकारी वकील को लेकर भी कमेंट किया गया था उस पे जो हाई कोट की टिपड़ी थी हाई कोट ने दो टू कह दिया कि सरकारी वकील पे अगर आप कमेंट कर रही है तो ये ED के उपर नहीं बलकि ये जज़ के उपर कोट के उपर कमेंट है क्योंकि सरकारी वकील कोट तै करता है इस मामले को खारिस करने के पीछे क्या-क्या आधार रहा है वो भी इस वक्त हम आपको सिलसलवार तरीकी से बताते हैं जब ED ने गिरफतार किया और जब 24 घंटे में जब पेश करना होता है गिरफतारी के बाद उस दोरान बड़ी बाते कही गई साजिश करता बताया गया, किंग पिन बताया गया अर्विन केजरिवाल को और जिन जिन चेहरो का नाम लिया गया उनसे पहले ही पूछता हो चुकी है और उनके OST से लेकर और उनके पार्टी के जो तमाम प्रमुक चेहरे हैं उनसे सिलसला ये थमा नहीं है आज जो कोट ने बड़ी बाते कही है, ये सियाचिका को खारिस करते हुए, वो सियाचिका में इस बात पर भी फोकस किया गया कि ये जो पूरा मामला है, वो ED और केजरिवाल के बीच का है, इसमें कोई राजनितिक एंगल नहीं है कानून से उपर कोई नहीं है, चाहे वो किसी प्रदेश का CM क्यों नहीं हो अगर CM के उपर भी कोई money laundering का मामला होता है, भरष्टाचार का एंगल होता है, तो उससे पूस्ताच की जा सकती है इन तमाम मामलों को explain किया, कोट ने, हलाकि ऐसा नहीं है कि ये पहली बार ऐसा करना पड़ा है कोट को अलग-अलग राजनिताओं के तरब से जब याचिका जाती है, तो कोट को ये बार-बार दोहराना पड़ता है कि सबसे उपर कानून है, ये देश कानून से चलता है और कानून के दाइरे में हर कोई आता, इस देश का हर नागरिक चाहे वो किसी उच्च पद पे बैठा हो या फिर समाने नागरिक हो अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर ये याचिका खारिस नहीं होती, अगर अर्विन के जरिवाल की गिरफ्तारी को अवैद ठहरा दिया जाता, तो क्या होता? अर्विन के जरिवाल रहा हो सकते थे, इसलिए याचिका को डाली गई थी अब इसके लिए क्या सूरतपन्ती है? मैं वो भी बता देती हूँ क्योंकि अर्विन के जरिवाल की टीम, उनके वकीलों की फॉच, क्यों इस याचिका को लिकर गई थी और सीधे गिरफ्तारी को इचनौती क्यों दे गई थी? क्योंकि इसके लिए जो विकल्प है, जो रा है, तो वो रहा हो सकते थे, इस बीच अगर सुप्रिम कोर्ट से स्टे एडी की टीम ले ले लेती, तो ये रहाई मुश्कल थी, नहीं तो ये आसानी से रहा हो सकते थे अर्विन के जमार, इसलिए उनके वकीलों की फॉच ने, ये प्लान भी तयार किया था, लेकिन जो दवाहों का जो बयान है, वो दर्ज हो चुका है, उन बयानों में सारी बाती क्लियर हो चुकी है कि किसकी किसकी कहां कहां सन्यप्तता है, इन बातों पर ही फोकस करते विए आज अर्विन के जिर्वाल को रहत नहीं मिली है, हाला कि अब बीजेपी से अंगल से बहुत पर है कि जो जूट की इमारत बनाने की कोशिश की गई थी, वो इमारत देय गई है